हेलो दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे एक और नई वीडियो पे। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि भाई हम patym से कैसे Pocket fm का जो है कॉइन रिचार्ज कर सकते हैं। मेरा तो patym नहीं है, तो मैं दूसरे के patym से कैसे मेरा Pocket fm का जो कॉइन है उसको मैं रिचार्ज कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ऐसे करके बहुत सारा मुझे कॉमेंट आ रहा था। तो फाइनली मैं आज आपको बताऊँगा आप patym, दूसरे के patym से कैसे अपना जो अकाउंट में Pocket fm का वीआईपी रिचार्ज कर सकते हो। तो चलिए, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा भी नाम जान लेते हैं। मेरा नाम है फारूक और आप देख रहे हो मेरा चैनल technical real. दोस्तों, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना इसी तरह हेल्पफुल वीडियो मेरे चैनल पे देखने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सिंपली दोस्तों, आपको यहाँ पे आ जाना है होम पेज पे, फॉर you page पे। तो आपको नीचे राइट साइड पे माई स्टोर करके ऑप्शन दिखता है, तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे आपको कॉइन का बहुत सारा जो ऑप्शन है वो आपको दिख जाता है। तो सिंपली आपका जो भी प्लान है आप इसको patym से रिचार्ज करने के लिए, वो भी दूसरे के, तो सबसे पहले मैं आपको एक प्रोसेस बताता हूँ, तो आपको वो प्रोसेस फॉलो करना है, फिर आपको क्या कर लेना है ना, यहाँ पे आके आप रिचार्ज कर सकते हो। तो दोस्तों वो प्रोसेस कौन सा है ना, दोस्तों आपके घर पे आपके भाई होंगे, बहन होंगे या आपके फैमिली होंगे और रिलेटिव्स होंगे, आपको किसी का भी आप फ़ोन ले सकते हैं, आपके भाई हो, फैमिली हो, या आप बिना फ़ोन लेके भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। कैसे ना, अगर आपके फैमिली पे फ़ोन है तो आप उनका फ़ोन लेके कर सकते हो, या अगर वो दूर पे हैं, जैसे कि आप कॉल में ही बोल सकते हो, तो उनको बोलना कि वो Pocket fm app को डाउनलोड करें। डाउनलोड कर लेने के बाद आपके नंबर से उनको लॉगिन करने बोलना, तो आपका आईडी वहाँ पे जो है क्रिएट हो जाएगा। तो आपका जब आईडी क्रिएट हो जाएगा, वो Pocket fm को ओपन करेंगे, कुछ इस तरह का आएगा। वो उनको बोलना यहाँ पे माई स्टोर पे आ जाना है। माई स्टोर पे आ जाने के बाद आपका जो भी प्लान है उस पर क्लिक कर लेना है। सपोज 49 का है या 199 का है, तो उनको क्लिक कर लेना है। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे Paytm wallet दिखता है, यहाँ पे Paytm का यूपीआई दिखता है। तो सिंपली Paytm wallet पे आ जाना है। Paytm wallet पे आ जाने के बाद यहाँ पे प्रोसीड टू पे करके ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेंगे। तो ऐसे कर लेने के बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग होके Paytm का पेज ओपन हो जाएगा। तो ये जो प्रोसेस है, सारा का सारा प्रोसेस आप देख रहे हो, ये आपके फ्रेंड के फ़ोन से ऐसा कर सकते हो आप। तो यहाँ पे क्या कर लेना है ना, आपका फ्रेंड का नंबर दिख जाएगा, तो इससे अमाउंट कटने वाला है। तो आपको प्रोसेस टू पे कर लेना है। तो जैसे ही कर लोगे, यहाँ पे आपको दिख जाता है Pocket FM private limited, यहाँ पे सिलेक्ट एन ऑप्शन, यहाँ पे 49 रुपीज़ है। तो यहाँ पे आपको पासवर्ड मांगेगा, तो आपको सिंपली क्या कर लेना है ना, पासवर्ड डाल देना है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ।
तो सिंपली पासवर्ड डाल देने के बाद यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे आपका patym से आपका अकाउंट या आपका जो Pocket Fm का वॉलेट है या Pocket Fm का जो कॉइन है वो रिचार्ज हो जाएगा। तो इस प्रोसेस से आप आसानी से रिचार्ज कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और अपना ख्याल रखिएगा। कुछ भी डाउट होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.